तो दोस्तों, भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा क्रूड ऑयल का उपयोगकर्ता देश है और सबसे बड़ी बात देखने के लिए ये मिलती है कि अपनी इस रिक्वायरमेंट का 80 परसेंट फुलफिल करने के लिए भारत को विदेशों से क्रूड ऑयल इंपोर्ट करना पड़ता है। लगभग 20 परसेंट के अराउंड भारत अपनी रिक्वायरमेंट को खुद के बूते फुलफिल करने की कोशिश करता है। अब ऐसी परिस्थिति भारत के लिए काफी ज्यादा चिंताजनक हो सकती है, क्योंकि क्रूड ऑयल विदेशों से इतनी भारी भरकम मात्रा में इंपोर्ट करना यह आपकी इकोनॉमी के लिए अच्छा साइन बिल्कुल भी नहीं हो सकता। अगर ये इंपोर्ट्स के बिल अगर हम लोग पूरी तरह से बचा लें और ये सारी रिक्वायरमेंट हम लोग डोमेस्टिकली फुलफिल करना शुरू कर दें तो हमारी इकोनॉमी को बहुत तगड़ा बूस्ट मिल सकता है। क्योंकि हम लोग अक्सर देखते हैं पेट्रोल डीजल की थोड़ी बहुत भी कीमतें ऊपर नीचे हो जाती है ना, एक आध रुपया भी कम या ज्यादा हो जाती है तो उसका सीधा इंपैक्ट लगभग सभी तरह के गुड्स के ऊपर पड़ता है और महंगाई भी उसी हिसाब से कम और ज्यादा हो जाती है। लेकिन अगर ये सारी चीजें भारत में ही उपलब्ध हो तो सारी कुछ चीजें हमारे नियंत्रण में रह सकती है। हालांकि अफसोस वाली बात यह है कि अभी तक हम लोगों ने इस फील्ड में कोई ज्यादा काम किया ही नहीं था और भारत के वो एरियाज जहां पर तेल और गैस की संभावनाएं सर्वाधिक है उन्हें एक्सप्लोर करने की उस लेवल पर कोशिशें की ही नहीं गई थी। अगर पिछले तीस सालों की बात की जाए तो लिटरली भारत इस क्षेत्र में पूरी तरह से सोया रहा, लेकिन सडनली वर्ष दो हज़ार तेईस-चौबीस में भारत द्वारा जो प्रयास किए गए वो अब तक के सर्वोत्तम प्रयास माने जा सकते हैं और ऐसी ऐसी जगहों को एक्सप्लोर किया गया जहां पर संभावनाएं ये जताई जा रही है कि भविष्य में अगर हम लोगों ने यहां से ऑयल गैस निकालना शुरू कर दिया प्रॉपर वे में तो हम लोग दशकों की रिक्वायरमेंट को फुलफिल यहीं से कर लेंगे, पेट्रोलियम को बिल्कुल भी इंपोर्ट करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब इसी को लेकर कुछ डेटा निकल कर आए हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप एक ही चीज कमेंट बॉक्स में लिखेंगे, थैंक यू ONGC. जी हाँ, क्योंकि बताया ये जा रहा है कि पिछले 30 सालों में इस साल ONGC द्वारा सर्वश्रेष्ठ काम करके बताया गया और इसके परिणाम स्वरूप देखने के लिए ये मिला कि तेल और गैस को लेकर लगातार ड्रिलिंग वगैरह के काम किए गए और इस दौरान ONGC द्वारा भारत के अंदर 541 नए कुओं को खोदा गया, जो कि पिछले 30 सालों का रिकॉर्ड तोड़ती है। पिछले 30 सालों में इतने कुएं पहले कभी नहीं खोदे गए। और बड़ी बात मैं आपको बता दूं कि ये 541 वो तेल के कुएं हैं जहां से एक्चुअली तेल निकल रहा है। यहां पर प्रॉपर वक्त जांच वगैरह की गई और जब तेल और गैस की संभावनाएं 100% दिखाई दी उसके बाद कुएं खोदे गए और वहां से तेल गैस निकालना शुरू किया गया। इसके बाद एक्सप्लोरेशन को लेकर और भी कुछ डेवलपमेंट निकल कर आए हैं और 103 की संख्या में अलग-अलग एरियाज के अंदर ड्रिल वगैरह करके उन्हें एक्सप्लोर किया गया। तो कहा जा सकता है कि ये जो 541 कुओं का आंकड़ा अभी आप लोगों ने जाना, ये फ्यूचर में और ज्यादा बढ़ जाएगा। इसके अलावा जो मौजूदा 438 कुएं थे जहां से तेल हम लोग पहले से ही निकाले जा रहे थे, इनमें भी उत्पादन को बढ़ाया गया। और इसके लिए बताया जा रहा है कि अहमदाबाद, मेहसाणा और मुंबई वो प्रमुख इलाके थे जहां पर सर्वाधिक तेल और गैस के लिए कुएं खोदे गए, जिनकी संख्या 100 रही। इसके अतिरिक्त जैसा कि हम लोग पास्ट में बात कर चुके हैं कि कई ऐसे इलाके भी खोज कर निकाल लिए गए हैं जो हमारी दशकों की रिक्वायरमेंट फुलफिल कर सकते हैं, तो आने वाले समय में वहां से भी बड़ी-बड़ी पॉजिटिव खबरें निकल कर आ सकती है। रिसेंटली कृष्णा गोदावरी बेसिन में हम लोगों ने देखा जहां से ऑयल निकालना शुरू कर दिया गया है। इसके अतिरिक्त एक बार मैंने आपको वीडियो बनाकर बताया था कि नॉर्थ ईस्ट के कुछ इलाके ऑयल और गैस के भंडारों से भरे पड़े हैं, जिनकी जानकारी हमें दशकों पहले से थी, लेकिन वहां पर जो लोकल कॉन्फ्लिक्ट्स वगैरह चलते हैं इनकी वजह से उनको निकाला अभी तक नहीं गया है, ना ही उन्हें प्रॉपर एक्सप्लोर किया गया। इसको लेकर भी कार्य शुरू कर दिए गए हैं। तो आने वाले समय में इसको लेकर भी बड़े डेवलपमेंट निकल कर आ सकते हैं। और इसके अलावा सबसे important Andaman and Nicobar. Andaman and Nicobar में बताया ये जाता है कि इतना तेल गैस मिल सकता है जो कि अगले सत्तर सालों की हमारी पूरी रिक्वायरमेंट को फुलफिल कर सकता है। तो वहां पर भी आने वाले समय में इसी तरह के पॉजिटिव स्टेप्स उठाए जाएंगे। वहां पर भी ऑयल गैस को प्रॉपर डिस्कवर करके उनको निकालने की व्यवस्थाएं की जाएगी, जिसके बाद हमारा जो तेल और गैस को लेकर इंपोर्ट बिल है वो डेफिनेटली कम होगा, न के बराबर रह जाएगा। और उसके बाद देखेंगे हम लोग कि हमारी इकॉनमी पहले की तुलना में ज्यादा गति से आगे बढ़ेगी। इस पूरे मुद्दे पर और इस पूरी उपलब्धि पर आपका क्या मानना है नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।